यार इंडिया में जब टैलेंट की बात होती है ना तो इधर-उधर से ढूणना नहीं पड़ता क्योंकि पूरा इंडिया ही टैलेंट से भरा हुआ है कहीं से भी उठा लो हाथ में टैलेंटी आएगा और जब इंडिया में talented actors के बार में बात होती है तो उन्हें उठाकर कहीं भी रख दो फिल्में 10 गुना बढ़िया ही हो जाती है प्रियंका चोपड़ा कोई देख लो अब सीधा हॉलिवोड है बट सिर्फ वही अकेली नहीं है जो हॉलिवोड तक पहुची है ऐसे कई सारे talented actors हैं जो हॉलि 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 तक पहुच गए तो भाई याज हम बात करेंगे पांच ऐसे बॉलिवोड actors की जो हॉलिवोड में भी बड़िया talent मचा कर आए है मैं हूँ अभिनफ और आप देख रहे हैं Uncut नमबर फाइव अमिताब बच्चन भाई आप लोगों ने एक फिल्म तो देखी होगी The Great Gatsby अरे अपने Leonardo और Toby McGuire की अगर नहीं देखी तो जरूर देखना 2013 में ये फिल्म आई थी और इस फिल्म में अमिताब जी का बहुत ही बैथरीन चार मिनिट का सेग्मेंट है इस केमियो में वो एक गैंबलर का रोल निभाते हैं और स्क्रीन शेयर करते हैं Leonardo और Toby के साथ ही और इस सीक्वेंस में भाई अमित जी का प्रेजन्स क्या पावरफुल होता है और सब को ओवरशैडो कर देता है नमबर पोर रंदीप हुड़ा बाई क्या ही एक्टर है रंदीप बाबा यार कुछ भी रोल हो कुछ भी बेस्ट वर्जन निकालते हैं अपना और तभी उन्होंने कुछ अलग सा ही रोल निभाया है कहां एक्स्ट्रैक्शन में क्रिस हैमसौत वाली एक्स्ट्रैक्शन नहीं देखिए तो अभी जाकर देख लो रंदीप और क्रिस का इतना असली लगने वाला आक्शन है ना तुमने कई और नहीं देखा होगा नमबर थ्री नसुरुदिन शाह तुम्हें तो पता ही होगा यार नसुरुदिन शाह तो इंडिया के one of the best actors में से माने जाते हैं यार हिंदी ओडियंस को तो उन्होंने best entertain किया है पर आपको पता है उन्होंने कौन सी हॉलिवूड फिल्म में अपना best दिया फिल्म का नाम है इस फिल्म में उन्होंने स्क्रीन शर करी है किसके साथ शॉन कॉनरी कौन अरे अपने James Bond नमबर टू प्रियंका चोपडा यार पीसी तो हॉलिवूड में ही सेट है सबको पता है पर ये पता है कि वो टीवी शो भी कर चुकी है वो भी lead roles very strong characters स्क्रीन शेर करी है डवेन जॉनसन जैक एफरॉन के साथ में Baywatch, Quantico, Citadel जैसे shows इर्फान सर का तो टैलेंट वर्लड वाइड सेट है हम सब को पता है उन्होंने कितनी हॉलिवूड फिल्मे करी हुई है The Namesake जिसमें इर्फान सर पनिभाते हैं एक फादर का character बहुत ही subtle character ये फिल्म उनके career की बहुत important फिल्मों में से एक है क्योंकि इस फिल्म के बाद उन्हें बहुत सारे international films मिली अगर आपने The Namesake नहीं देखी तो आज ही देखो तो ये थे पाँच इंडियन अक्टर्स जिन्होंने अपना career हॉलिवूड में भी set किया है अगर आपको पता है तो comments में जरूर बताईए और इस वीडियो को like कीजिए सब्सक्राइब करना ना भोलिए अनकट को